So hello my dear students, my dear friends, how are you all? कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आप लोगों से जो डिस्कशन करने वाला हूं वो हम लोगों ने पोइट्री डिस्कस की थी, हमारी फर्स्ट पोइट्री लास्ट लेक्चर के अंदर, A_Photograph, जिसमें हम लोगों ने देखा कि कैसे एक हमारी जो पोइटेस हैं वो अपनी माँ की एक बहुत पुरानी फ़ोटो देखती हैं जहाँ वो अपनी दो कज़न्स के साथ होती हैं, और किस तरीके से फिर उनके भाव बदलते चले जाते हैं, कैसे वो किस तरह के लिटरेरी डिवाइसेस का यूज़ करके और पोइट को बहुत ही आकर्षक और बहुत ही अट्रैक्टिव बना लेती हैं। तो उसी बारे में आज हम आगे का डिस्कशन लेकर के आए हैं, जिसमें हम सेंट्रल आइडिया डिस्कस करने वाले हैं, reference to context with explanation, literary devices and summary जो है डिस्कस करने वाले हैं आज के लेक्चर के। तो let's start without any delay, ठीक है गाइस। तो हमारा सबसे पहला टॉपिक गाइस यहाँ पे आता है central idea. The poem begins with the description of a photograph. तो कविता जो है हमारी शुरू होती है एक डिस्क्रिप्शन से। डिस्क्रिप्शन का मतलब क्या हो गया यहाँ पे हमारा, एक वर्णन या एक विवरण से ये शुरू होती है, जहां पर वर्णन किया जा रहा है, डिस्क्राइब किया जा रहा है एक फोटोग्राफ को। It shows the poetess's mother, और ये कवित्री जो है इनकी माताजी जो है उनकी तस्वीर है, उनकी फोटो है, एंड हर टू कजन्स, और उनकी खुद की जो दो कजन्स है। कजन्स का मतलब चचेरी, ममेरी बहनें, ताऊ जी की लड़कियां, चाचा जी की लड़कियां, उनको कजन्स कहा जाता है। ऑन अ सी हॉलीडे, और ये कहाँ गए हुए हैं, एक समुद्र के पास में छुट्टियां मनाने के लिए गए हुए हैं, सी हॉलीडे पे गए हुए हैं। Her mother cherished fond memory of this holiday, और उसकी माँ की बहुत प्यारी ऐसी यादें जिनकी वो बहुत ही शौकीन हैं, वो इस हॉलीडे में देखने को मिलती हैं। द फोटोग्राफ वॉज कैप्चर्ड, यानी कि ये तस्वीर जो है, कैप्चर का मतलब होता है तस्वीर लेना या तस्वीर खींचना। ये तस्वीर जो है ली गई थी one moment in her life, उनके जीवन के एक क्षण में। बट टाइम मूव्स ऑन, लेकिन समय जो है बढ़ता रहता है। ऐसा क्यों कहा? क्योंकि जब वो तस्वीर ली गई थी उनकी मॉम बारह साल की थी, लेकिन अब जब वो ये तस्वीर देख रही है तो उनकी मॉम की डेथ भी हो चुकी है। With the passage of time, और समय के इस बहते बहाव के साथ में, her mother's changed but the sea washing their feet did not change, लेकिन उनकी माँ जो है वो पूरी तरीके से बदल चुकी हैं, उनके माँ में पूरी तरह का परिवर्तन आ चुका है। क्या परिवर्तन आ गया है? वो उस समय बहुत ही युवा थी, बारह साल की थी, फिर वो प्रौढ़ हुई, उसके बाद में वो वृद्ध हुई, वृद्ध होने के बाद उनकी मृत्यु हो गई। लेकिन वो समुद्र जो है वो समुद्र आज भी वैसा का वैसा ही है।
जो उनके पैरों को धो रहा था, यानी कि जब वो सी हॉलिडे पे थी तो उनके पैरों के पास में आके पानी रुकता था। वो चीज़ आज भी नहीं बदली है, आज भी वैसी की वैसी ही है। जो हमें क्या सजेस्ट करती है कि जीवन में कुछ चीज़ें परिवर्तनशील होती है, कुछ चीज़ें अपरिवर्तनशील होती है, कुछ चीज़ें बदल जाती हैं वक्त के साथ और कुछ चीज़ें नहीं बदलती है। This suggest change time bring in human being, और ये हमें ये दर्शाता है, ये बताता है कि चेंज जो है टाइम का वो मनुष्यों में आता है, यानी कि मनुष्य जो है समय के साथ साथ बदलते रहते हैं। Her mother is no more. अब नो मोर का मतलब क्या होता है? कोई भी जिसकी मृत्यु हो गई हो उसे नो मोर कहा जाता है, यानी कि अब वह जीवित नहीं है। But she used to look young and beautiful in the photograph, लेकिन वो उस फोटोग्राफ में यानी कि उस समय में बहुत ही युवा और बहुत ही सुंदर दिखाई देती थी। The poet is delighted to see her mother's smile. तो पोएट जो है बहुत ही ज़्यादा डिलाइटेड यानी कि प्रसन्न महसूस करती है, खुश महसूस करती है उस फोटोग्राफ को देख करके, अपनी माँ की स्माइल को देख करके। बट पेन्ड, लेकिन उसी समय उसे दुख भी होता है। किस बात का दुख होता है? टू रियलाइज, ये चीज महसूस करके, ये चीज समझ के that she is no more, कि अब वो जीवित नहीं रही हैं। The loss of mother can not be compensated, यानी कि जो नुकसान है, जो लॉस उसका हुआ है उसकी माँ को खो करके, उसके माँ के चले जाने से उसके जीवन में जो कमी आई है उसे कंपनसेट नहीं किया जाता, कम कंपनसेट नहीं किया जा सकता। इसका क्या तात्पर्य है कि भाई अगर आपका कोई नुकसान हो गया है तो मैं आपको पैसा दे देता हूँ, कंपनसेशन ले लो, ठीक है ना। यानी कि उसकी किसी भी चीज़ का जो भुगतान होता है ना, ताकि जो भी नुकसान हुआ है उसे बराबर किया जा सके, वो भुगतान इस लॉस का नहीं हो सकता। आपने मेरा फ़ोन तोड़ दिया तो आप मुझे पैसा दे दोगे, सर ये लो पैसा, नया फ़ोन ले लेना, तो ये कंपनसेशन हो गया। लेकिन अगर मेरे जीवन से कोई मेरा महत्वपूर्ण व्यक्ति चला जाता है, हमेशा के लिए चला जाता है, तो उसका चले जाने का जो दुख है, उस दुख को किसी भी तरीके से उस दुख का भुगतान नहीं किया जा सकता है, उसका कोई कंपनसेशन नहीं दिया जा सकता। ठीक है गाइस, तो ये हमारा सेंट्रल आइडिया है, यानी कि ये एक प्रॉपर फ्लो है हमारी पोएट्री का कि पोएट्री किस रूप में चल रही है, कहाँ से कहाँ तक होते हुए कहाँ आकर रुक जाती है। नेक्स्ट गाइस हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो हमारा रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट होने वाला है, साथ में एक्सप्लेनेशन। तो रेफरेंस में हम हमेशा दो ही बातें बताते हैं मोटे मोटे तौर पर, कविता किसने लिखी है, कहाँ से ली गई है, केवल इतना। ठीक है, तो ये जो हमारा फर्स्ट स्टेंजा है, द कार्डबोर्ड से लेकर के ट्रांजिएंट फीट तक का जो है, यहां तक का हम देख रहे हैं एक्सप्लेनेशन क्या बनेगा। तो सबसे पहले These lines have been taken from Shirley Toulson's poem A Photograph. तो शर्ली टॉल्सन्स की जो पोएट्री है, जो पोएम है, उससे इसे लिया गया है और उस पोएट्री का नाम क्या है? उस पोएट्री का नाम है A_Photograph. तो ये तीनों स्टेंजा में सेम रहेगा। इसमें हम केवल दो ही चीज़ें दर्शाते हैं मूल रूप से कि एक तो किसने लिखी है और पोएट्री का नाम क्या है, तो वहां से ये पंक्तियां ली गई है, साधारण रूप से इतना बताते हैं। कॉन्टेक्स्ट में ये बताएं कि इस स्टेंजा में बताया क्या गया। In the stanza poetess talks about a photograph. इस स्टेंजा में पोएटेस जो है, हमारी कवित्री जो है, वो बात करती हैं, टॉक करती हैं, बताती हैं, दर्शाती हैं, एक्सप्लेन करती है, विवरण देती हैं एक फोटोग्राफ का जो कि उनकी मॉम का है विद टू कजन, जहां उस फोटोग्राफ में उनके दो कजन्स दिखाई दे रही हैं। The poetess remembers about the details of the photo. और पोएटेस जो है यहाँ पर जो भी डिटेल्स है कि वो वहाँ गए थे, कितने खुश थे, इस फोटो को देखकर मेरी माँ कितनी खुश होती थी, वो सारी की सारी डिटेल्स जो है यहाँ पे अपने मन में याद कर रही है या वहाँ पे मन में दोहरा रही है। एक्सप्लेनेशन इसका क्या कहता है? The poetess Shirley Toulson, poetess जो है हमारी Shirley Toulson looks at a photograph, वो एक फोटोग्राफ की तरफ देखती है, that was taken on a piece of cardboard long ago, जिसे कि लगा दिया गया था, चिपका दिया गया था एक कार्डबोर्ड पर, गत्ता जिसको अपन बोलते हैं, कागज का मोटा गत्ता होता है ना, उस पर चिपका दिया गया था लॉन्ग अगो, बहुत पहले। The paragraph shows her mother with two of her girl cousins. Photograph में ये दिखाया गया है, दर्शाया गया है कि उसकी माँ जो है वो उसकी दो कजन्स के साथ है, गर्ल्स कजन्स के साथ है, who were younger than herself, जो कि उससे ज़्यादा छोटी थी। दीज थ्री लिटिल गर्ल्स, और ये तीन छोटी छोटी जो लड़कियां हैं, हैड गॉन पेडलिंग, वो पेडलिंग करने गए थे। पेडलिंग करना क्या किसे कहते हैं? समुद्र के पास में पेडलिंग करने का मतलब ये देखो, ये बहुत कम पानी है ना पैर तक का, जिसमें ये बच्चे खड़े हैं, इसको पेडलिंग कहा जाता है। On the she sea shore, sea shore का मतलब होता है समुद्र तट पर, सी का मतलब तो हो गया समुद्र और शोर का मतलब हो गया तट या किनारा, ठीक है। समुद्र तट पर ये लोग वहां घूमने गए थे। The two girls cousins of the poetess mother, जो पोएट की माँ की जो दो कजन्स थी, were holding one hand each of her. उसने क्या कर रखा था, दोनों के एक एक हाथ पकड़ रखे थे, इधर से एक कजन, इधर से एक कजन, और दोनों का एक एक हाथ उसने पकड़ा हुआ वहां पर था, ऐसी वो दिखाई दे रही थी। All the three girls were standing motionlessly. Motionlessly का मतलब होता है स्थिर। ये तीनों लड़कियां जो है पानी में बिल्कुल स्थिर खड़ी थी, स्माइलिंग एट द अंकल, और अंकल की तरफ देख करके मुस्कुरा रही थी। और अंकल क्या कर रहे थे, who was taking their photograph, जो उनका तस्वीर ले रहे थे, जो उनकी फोटो ले रहे थे। They were smiling through their hairs. Smiling through their hairs को हमने बार बार डिस्कस किया है, एक बार और डिस्कस करेंगे। तो समुद्र तट पे क्या तेज हवा चलती है, हवा चलने से गर्ल्स के बाल लंबे होते हैं, उनके चेहरे पे आ जाते हैं, लेकिन उन बालों के आने के बावजूद भी उनके चेहरे पर जो स्माइल है, जो मुस्कुराहट है, वो बिल्कुल साफ तौर पर दिखाई दे रही थी, इसलिए कहा गया smiling through their hairs. As it had spread over their faces, क्योंकि वो जो बाल है वो उनके चेहरों पर बिखरे हुए थे, बिकॉज ऑफ द विंड, हवा की वजह से। The photograph showed that her mother had a beautiful face, और ये तस्वीर ये दिखाती थी, ये दर्शाती थी कि उसकी माँ का जो चेहरा था वो बहुत ही सुंदर था, बहुत ही खूबसूरत उनका फेस था। But this was a time before, लेकिन ये एक समय था जो कि पहले शी यानी कि पोएटेस जो है वॉज बॉर्न, यानी कि पोएटेस के यानी कि कवित्री के खुद के पैदा होने से भी पहले के समय की बात हो रही है इस फोटोग्राफ में। The sea was washing girls feet, समुद्र की जो पानी है वो उस लड़की के पैरों को धो रहा था। Poetess's feet which had undergone a terrible change, जो कि एक भयानक परिवर्तन से गुजर चुके थे। भयानक परिवर्तन का मतलब क्या है? एक 12 साल की लड़की के पैर और उसी से अगर हम कंपेयर करें उस औरत के पैर जो अपनी लास्ट एज तक जाने के बाद और उसके बाद में उसकी डेथ भी हो चुकी है, तो इसके पैरों में और इसके पैरों में अंतर होगा कि नहीं होगा, और कितना अंतर होगा, ये चेंज कितना होगा, भयानक रूप से चेंज हो गई ये चीज़, है ना, यानी कि बहुत ही भीषण तरीके से चीज़ें बदल गई हैं, ऐसा यहाँ पर सजेस्ट किया जा रहा है, ऐसा यहाँ पर दर्शाया जा रहा है। बट ऑन द कॉन्ट्रेरी, लेकिन इसके विपरीत, लेकिन इसके कॉन्ट्रेरी का मतलब क्या होता है, विपरीत। The sea itself had changed little, समुद्र जो है उसमें बहुत ही कम, बहुत ही थोड़ा, ना के बराबर उसमें परिवर्तन आया है। तो एक दो चीजें यहाँ सजेस्ट हुई है, एक परिवर्तनशील मनुष्य का जीवन और प्रकृति या समुद्र जो है वो उतना परिवर्तनशील नहीं होता, उतना नहीं बदलता जितना एक मनुष्य का जीवन कोर्स ऑफ टाइम के साथ में, बहते हुए समय के साथ में बदलता है। ठीक है guys, the poetess means to say that human life is short lived. Poetess यहाँ ये कहना चाहती है कि मनुष्य का जीवन जो है वो कैसा है, शॉर्ट लिव्ड है, यानी कि कम जीवन जी पाता है मनुष्य प्रकृति की तुलना में, एंड चेंजेबल, और मनुष्य के जीवन में परिवर्तन भी होते हैं। Whereas the sea and other objects of nature, जहां पर समुद्र, अगर उसी से तुलना की जाए, मनुष्य जीवन से तुलना की जा रही है कि शॉर्ट लिव्ड होता है, चेंजेबल होता है, सी और अदर ऑब्जेक्ट्स ऑफ नेचर, और समुद्र या प्रकृति के दूसरे तत्वों की बात की जाए, प्रकृति की जो दूसरी वस्तुएं हैं, समुद्र हो गया, चट्टाने हो गई, पत-, पर्वत हो गए, है ना, तो इनकी अगर बात की जाए अनचेंजेबल, तो ये किस तरह के होते हैं, अनचेंजेबल होते हैं, जिनमें कोई परिवर्तन नहीं होता है या कोई परिवर्तन वहां दिखाई नहीं देता है। ठीक है गाइस, सेकंड स्टेंजा में यहाँ हमें देखने को मिलता है कि सम 20 से हमारा सेकंड स्टेंजा शुरू होता है, ऑफ लॉस तक हमारा सेकंड स्टेंजा जाता है।
रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट में हमें वापस वही मिल जाएगी कि शर्ली टॉल्सन की पोएम है अ फोटोग्राफ, वहां से लिया गया है। Context, in this stanza poetess talks about a photograph of her mother with two cousins, photograph की बात करती है। The poetess remembers about the details of the photo, और पोएटेस जो है उस फोटो के अंदर जो डिटेल है और कैसे चीज़ें बदलती गई हैं उसके बारे में यहाँ पे याद करती है या बात करती है। The poetess looks at the photograph which shows her mother, तो पोएटेस जो है उस फोटोग्राफ की तरफ देखती है जिसमें उसकी माँ दिखाई दे रही है। देन उस समय में जब वो कितने साल की थी, 12 साल की थी, and her two girl cousin, और अपनी उनकी माँ की जो कजन थी उनके साथ थी, सी बीच पर, एक समुद्र तट पर। The poetess remembers how her mother used to laugh. अब यहाँ पे क्या है कि पोएटेस जो है वो याद कर रही है, उसे याद आ रहा है कि कैसे उस फोटो को देख करके उसकी माँ हंसा करती थी, उसकी माँ मुस्कुराया करती थी कि अरे यार कैसे कपड़े पहना रखे थे, कैसे हम दिखते थे जब छोटे थे। तो उसे उस फोटो को देख करके वो हंस हंसा करती थी। She would tell the poetess, और वो पोएटेस से कहा करती थी, how their parents and other dress them for a holiday on the beach and laugh. तो वो बताती थी कि उस समय में हमारे माता-पिता और दूसरे लोग जो हैं वो हमें किस तरह के कपड़े पहनाते थे जब हमें एक हॉलीडे के लिए, छुट्टी मनाने के लिए जाना होता था एक बीच पर, समुद्र तट पर, और लाफ्ट, हंसने लगी। आज अगर आप देखोगे शहरों में लोग पार्टी में जाते हैं, शादी में जाते हैं, खाना वाना खाने जाते हैं कहीं पे, तो ढंग के कपड़े पहन के जाते हैं, ठीक है। लेकिन आज के 20 साल पहले की, 30 साल पहले की अगर आप स्टाइल्स देखेंगे कि उस समय में कैसे कपड़े पहने जाते थे, और उन कपड़ों को अगर आप देखेंगे फोटोग्राफ में तो आपको लगेगा यार कैसे कपड़े पहनते थे। अब आज के ज़माने के हिसाब से आप सोच रहे हो ना कि उस समय में कैसे कपड़े पहने जाते थे, तो यही वहाँ पे हो रहा है कि पोएटेस की माँ जो है वो देख करके हंसी थी कि देखो हमारे माँ बाप और सब लोग हमें कैसे कपड़े पहनाते थे बीच पे ले जाने के लिए। The poetess's mother remembered those moment with sadness in her heart, और पोएटेस की माँ जो है उन क्षणों को याद करती है और सैडनेस को अपने हृदय में, अपने दिल में महसूस करती है। तो ऐसी फोटोज देख करके खुशी तो होती है, हंसना तो आता है, लेकिन दुख भी होता है कि यार वो अच्छा, वो सुनहरा, बिना किसी टेंशन का, जब लाइफ बहुत अच्छी हुआ करती थी, शांत हुआ करती थी, वो जीवन कहाँ चला गया, वो जीवन कहीं ऐसा लगता है भूतकाल में कहीं खो गया है। तो ऐसा यहाँ पर दर्शाया जा रहा है, और उसी वजह से सैडनेस इन हर हार्ट, उसे अपने मन में, अपने दिल में दुख महसूस हो रहा है, सैडनेस वो वहां पर फील कर रही है कि वो कितना सुंदर समय था, खूबसूरत समय था जो अब जा चुका है। It was her past that was no more, ये उसका भूतकाल था जो अब शेष नहीं रहा था। The innocent joys of a sea holiday had gone, वो इनोसेंट जॉय यानी कि वो मासूमियत से जो आनंद लिया जाता था एक समुद्री हॉलीडे पर, वो अब जा चुका है भूतकाल में। Had gone with the past यानी बीतते समय के साथ, भूतकाल के साथ वो भी पल भूतकाल में जा चुका है। सिमिलरली उसके बिल्कुल बराबर, her mother's laughter was a thing Of the past of the poetess as her mother was no more. अब देखो यहाँ पर हमने उसकी माँ का देखा कि वो उसे देख के खुश होती है और फिर दुखी होती है। अब सेम चीज पोएटेस के साथ होने वाली है, और क्या होने वाला है पोएटेस के साथ? सिमिलरली उसकी माँ का जो हंसना था, यानी जब वो अपनी माँ की हंसी को याद करती थी तो ये एक ऐसी चीज़ थी जिससे उसे खुशी मिलती थी, was a thing of the past, ये एक ऐसी चीज़ थी जो भूतकाल में थी। फॉर द पोएटेस, पोएटेस के लिए, as her mother was no more, और उसके लिए दुख का कारण क्या बना कि अब उसकी माँ इस जीव संसार में जीवित नहीं है, she is no more in the in this world. दोनों को कंपेयर कर लेते हैं। उसकी माँ ने पुरानी तस्वीर देखी, उसे देख करके उसे खुशी हुई, खुशी होकर के कि यार कैसे कपड़े पहनाते थे, फिर उसे दुख हुआ कि यार ये वक्त अब जा चुका है, ये वक्त लौट कर वापस नहीं आएगा। अब बात आती है कि उस तस्वीर को देख रही है पोएटस, और पोएटस याद कर रही है कि कैसे मेरी माँ हंसा करती थी, मुस्कुराया करती थी इस फोटो को देख करके, और उनकी हंसी को याद करके उसे भी खुशी मिलती है और साथ ही साथ उसे दुख भी होता है क्योंकि अब उसकी माँ इस संसार से जा चुकी है। बिल्कुल सेम कि वो अब भूतकाल का एक हिस्सा बन चुकी है जो वापस लौटकर नहीं आ सकता। तो दोनों मेमोरीज बिल्कुल सेम तरीके से यहाँ काम कर रही है। Both had their faces twisted and distorted when they recalled their happy childhood days. दोनों ही, यानी उसकी माँ भी और वह भी, पोएटेस भी और पोएटेस की माँ भी, उनके जो चेहरे हैं ट्विस्टेड और डिस्टॉर्टेड हो जाते हैं, यानी कि उनके चेहरे मुड़ जाते हैं, निराशामय हो जाते हैं, दुखमय हो जाते हैं जब वो अपने बचपन के उन दिनों को याद करते हैं। They tried hard to extract some relief. वो बहुत कोशिश करते हैं कि जब भी वो इन मेमोरीज को याद करें, जब भी वो उस फोटो को देखें, उसकी माँ उस फोटो को देखे तो हमेशा खुशी मिले, या पोएटस अपनी माँ के बारे में सोचे तो उसे हमेशा खुशी मिले। उसकी बहुत कोशिश करते हैं कि उससे कुछ वो रिलीफ हासिल कर सकें बाय फॉरगेटिंग their loses, कि भाई वो समय था तो कितना अच्छा था, उसको याद करके हम खुश हो लें कि हम कुछ समय के लिए इस भाव से बाहर निकल सके कि हमने क्या अपने जीवन में खो दिया है, और केवल अच्छी या मुस्कुराने वाली जो यादें हैं केवल उनके बारे में सोचें या उनके बारे में विचार करें। नाउ अब साइलेंसेस, नाउ से लेकर के साइलेंसेस तक का स्टेंजा जो है यहाँ पे। These lines have been taken from Shirley Toulson's poem, A Photograph, same है। In this stanza, poetess talk about circumstances of her mother's death, कि किस तरीके से क्या परिस्थिति का निर्माण हुआ जब उसकी मृ-, आ, माता की मृत्यु हो गई। एंड she is speechless, और वो ये भी बताती है कि अब मेरे मन में बोझ इतना ज़्यादा है या विचार इतने ज़्यादा हैं कि मैं बिल्कुल स्पीचलेस हूँ, इसके बारे में मैं कुछ बोल नहीं सकती। तो ये दो चीज़ें जो है लास्ट में जाकर के जो उसे निराश कर देती है उसके बारे में बताया गया है।
The poetess's mother has been dead for nearly 12 years. Poetess की मॉम जो है लगभग 12 साल पहले उनकी मृत्यु हो चुकी है। The girl in the photograph, और वो जो लड़की जो उस फोटोग्राफ में दिख रही है जो उसकी माँ है, had also enjoyed her time for the same period, और उन्होंने भी लगभग उसी समय पर जब उनकी उम्र 12 साल थी तब वो इस पीरियड को, इस टाइम को, इस हॉलीडे को, सी हॉलीडे को एंजॉय कर रही थी। नियरली 12 ईयर्स जब वो 12 साल की थी। Now her mother is no more, अब उसकी माँ जो है जीवित नहीं रही है। The loss of the poetess is so huge, और यहाँ पर जो लॉस हुआ है, जो उसने अपने जीवन में खो दिया है, वो चीज़ बहुत ही बड़ी है उसके लिए। That she has no words, कि उसके पास कहने के लिए कोई शब्द नहीं है टू डिस्क्राइब it, कि वो इसका वर्णन कैसे करे, वो इसकी व्याख्या कैसे करे कि उसने क्या खो दिया है। इनफैक्ट वास्तविकता में there is nothing to say about the loss, कुछ भी ऐसा नहीं है जिसके बारे में बात की जा सके, इस लॉस के बारे में बात की जा सके। That the poetess has suffered in the death of her mother, इस बारे में कि पोएटेस जो है वो किस तरीके से सफर हुई है, परेशान या पीड़ित हुई है, क्या हुई है, परेशान हुई है या पीड़ित हुई है, the death of her mother, अपनी माँ की मृत्यु पर। She is silenced, वो बस चुप हो गई है, कुछ नहीं बोल रही है। By the emptiness created by her mother's death, खालीपन जो आ गया है, जिस खालीपन का निर्माण हो गया है उसके मन में, उसके जीवन में, उसके विचारों में, उस खालीपन के का क्या कारण है, उसकी माँ की डेथ है। तो उस खालीपन के कारण, उसकी माँ की मृत्यु की का जो खालीपन है उसके कारण वो कुछ भी सोच नहीं पा रही, कुछ भी विचार नहीं कर पा रही और उसके पास कोई शब्द नहीं है कि कैसे उसकी व्याख्या करे। ठीक है गाइस, तो यहाँ पर ये हमारा सजेशन हमें मिलता है, एक्सप्लेनेशन हमें मिलता है। ठीक है, तो एक्सप्लेनेशन रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट जो है वो हमारा ये वाला पोर्शन है जिसमें हमें हर लाइन का एक्सप्लेनेशन मिल जाता है। तो यूपी बोर्ड वालों को मैं एक सजेशन देना चाहूँगा यहाँ पे कि यूपी बोर्ड के जो स्टूडेंट हैं वो मेरे एक एक लाइन के सजेशन को देखें, क्योंकि आपके शॉर्ट आंसर टाइप जो क्वेश्चन आता है ना उसमें एक एक लाइन का या एक हाफ स्टेंजा या वन थर्ड स्टेंजा दे करके और आपको एक्सप्लेन करने के लिए कह दिया जाता है। तो देखो एक्सप्लेनेशन मैं एक स्टेंजा का करूंगा या मैं एक लाइन का करूंगा या मैं पूरी पोइट्री का करूंगा, वो सेम ही रहेगा, वो रहेगा सेम ही। लेकिन क्या होता है कि उसमें से अगर हम हर एक लाइन का एक्सप्लेनेशन ध्यान से पढ़ लेते हैं ना, तो हमारे वो जो दो क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन है, वो भी हमारा साथ के साथ तैयार होता चलता है। उसके लिए आपको अलग से मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। ठीक है, लेकिन अगर आप उसके लिए अलग से मेहनत करना चाहते हैं तो दैट इज़ योर चॉइस। लेकिन मेरी राय तो यही है कि क्यों उसके लिए अलग, अलग से मेहनत करनी, एक बार जब स्टेंजा के लिए मेहनत कर रहे हैं तो उस स्टेंजा की तीन चार लाइनों के लिए भी उसी समय मेहनत की जा सकती है। लिटरेरी डिवाइस का मतलब होता है हमारे अलंकार, <laughs> अलंकारों का हम कैसे प्रयोग करते हैं। तो लिटरेरी डिवाइस जो है अलंकार को दर्शाते हैं। हिंदी में जैसे आपके अलंकार होते हैं, रूपक है, उपमा है, उसी तरीके से English में भी आपके लिटरेरी डिवाइसेस होते हैं, जिसमें सबसे पहला आता है एलिट्रेशन। एलिट्रेशन किसे कहा जाता है? It is the use of the same sound, यानी कि एक ही ध्वनि का बार-बार प्रयोग किया जाए, वो भी किसी शब्द के प्रारंभ में। किसी शब्द के प्रारंभ में यदि एक ही ध्वनि बार-बार आ रही है तो उसके लिए हम एलिट्रेशन कह देते हैं। और वो जो शब्द हैं वो पास-पास में होने चाहिए, यानी बिल्कुल एक के बाद दूसरा, तीसरा, चौथा ऐसे होना चाहिए। तो अब देखिए, माय मदर्स हैंड में माय और मदर जो है उनमें म म साउंड का रिपीटेशन हुआ है। स्टूड स्टिल में स साउंड का हुआ है। टू स्माइल यहाँ पे भी स साउंड का हुआ है। टेरिबली ट्रांजिएंट, तो टेरिबली और ट्रांजिएंट के अंदर इसका इस्तेमाल हुआ है। साइलेंस साइलेंसेस, साइलेंस साइलेंसेस में स का जो है बार बार प्रयोग हो रहा है। और ये दोनों च-, दोनों तीनों शब्द जो हैं क्या पास पास में है बिल्कुल। तो किसी एक ध्वनि का बार बार प्रयोग होना नंबर वन, किसी शब्द के शुरुआत में नंबर टू, और वे शब्द जो पास पास में हो नंबर थ्री। अगर ये तीन चीजें कहीं पर भी दिखाई दे तो आप समझ लीजिए वहां पर आपका एलिट्रेशन नाम का लिटरेरी डिवाइस यूज किया गया है। सेकंड इसमें है ट्रांसफर्ड एपिथेट। ट्रांसफर्ड एपिथेट का मतलब क्या है? It is a literary device in which an adjective is used, is usually used to describe one thing is transferred to another thing. ठीक है, तो यहाँ पे क्या है कि लिटरेरी डिवाइस का इस्तेमाल तब किया जाता है जब किसी विशेषण का, किसी एडजेक्टिव का मतलब क्या होता है, किसी विशेषण का सामान्यतः ऐसे प्रयोग किया जाए डिस्क्राइब करने के लिए जहां पर एक चीज जो है, एक वस्तु जो है वो ट्रांसफर हो रही है किसी दूसरी वस्तु में। जैसे washed their terribly transient feet जो है, यहां पर एक भाव जो है ट्रांजिएंट फीट जो है, टेरिबली ट्रांजिएंट फीट जो है वो एक भाव से दूसरे भाव को ट्रांसफर कर रहा है, यानी कि टेरिबली और ट्रांजिएंट जो है वो दो चीजों को दर्शा रहा है। पहली चीज तो क्या कि जो धोने वाला समुद्र है उसका क्या भाव है, उसका भाव है कि भाई ये अनचेंजेबल है, इसमें ज़्यादा चेंज नहीं आते। और दूसरी तरफ फीट है, तो एक चीज से समुद्र से पैरों तक पहुंचा तो समुद्र जिसमें ज़्यादा परिवर्तन नहीं होता, और पैर जो समय के साथ बदलते जाते हैं, परिवर्तित, यानी कि मनुष्य जो है समय के साथ बूढ़ा होता जाता है और लास्ट में जाके उसकी मृत्यु हो जाती है। तो एक वस्तु तो क्या आ गई हमारी समुद्र, दूसरी वस्तु पैर या मनुष्य, तो यहाँ से यहाँ तक पहुँचते हुए, यानी कि वॉश से लेकर के फीट तक पहुँचने में क्या हुआ कि पूरा का पूरा अर्थ ही बदल गया। तो one thing is transfer to another विशेषण के तौर पर जब ये होता है तो ट्रांसफर्स एपिटेट वहाँ पे होता है, जो कि हमारे कोर्स में नहीं है, लेकिन हमें पता होना चाहिए। नेक्स्ट है personification. It is the attribution of human characteristic, ये एट्रीब्यूशन है ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक का टू नॉन ह्यूमन थिंग्स, जहाँ पर, अरे हिंदी में कहते हैं मानवीकरण अलंकार, जहाँ पर किसी अमानव का मानव होना दर्शाया जाए, जहाँ किसी अमानव का मानव होना दर्शाया जाए या वस्तु में वो विशेषण या वो गुण बताए जाए जो मानवों में होते हैं। ठीक है, कोई व्यक्ति साइकिल चला रहा है, मोटा तगड़ा है और साइकिल चला रहा है, तो कोई गांव का व्यक्ति या कोई भी व्यक्ति उसे कहता है अरे भाई क्या इसकी कमर तोड़ेगा क्या साइकिल की? अब मुझे बताओ साइकिल की कोई कमर होती है क्या? साइकिल कोई इंसान है क्या जिसकी कमर टूट जाएगी? आई मेरी बात समझ में? तो यहाँ पर साइकिल को कैसे देखा गया? एक इंसान की तरह, एक मनुष्य की तरह देखा गया। तो जब भी किसी वस्तु को, किसी निर्जीव को सजीव या मनुष्य की तरह देखा जाए या उसमें मनुष्य के गुणों को महसूस किया जाए तो वहां पर पर्सोनिफिकेशन हो जाता है। तो यहाँ पे क्या है, the cardboard shows me how it was. तो कार्डबोर्ड जो है मुझे बता रहा है कि ये कैसा था। तो कार्डबोर्ड जो है ये यहाँ पे नॉन लिविंग थिंग है, ये यहाँ पे क्या है, निर्जीव चीज है। कार्डबोर्ड जो होता है वो तो निर्जीव होता है, लेकिन यहाँ पर इसे कैसे बताया गया है, ह्यूमंस की तरह, इंसानों की तरह एक्ट करते हुए, इंसानों की तरह व्यवहार करते हुए दर्शाया गया है। इसलिए यहाँ पर हम कह देंगे पर्सोनिफिकेशन हमारा लिटरेरी डिवाइस हुआ है। नेक्स्ट गाइस ऑक्सीमोरॉन है। ऑक्सीमोरॉन भी वैसे हमारे कोर्स में नहीं है, लेकिन इजी है तो इसे याद रखा जा सकता है। It is the combination of two words that seem to be opposite of each other. जहां पर दो शब्दों का प्रयोग किया जाए और दोनों शब्द आपस में एक दूसरे से कैसे हों, विरोधाभासी हों। हार जीत, लाभ हानि, जय पराजय, कभी भी अगर इस तरह के शब्द अगर कविता में दिखाई देते हैं तो हम कहते हैं भाई ऑक्सीमोरॉन हो गया। तो लेबर्ड और ईज, लेबर्ड का मतलब तो होता है परिश्रम करना और ईज का मतलब होता है आराम। तो लेबर्ड का मतलब परिश्रम और ईज का मतलब आराम, तो दोनों एक दूसरे के कैसे हैं, विरोधाभासी हैं कि नहीं है? तो दोनों वर्ड जब एक दूसरे के ऑपोजिट और दोनों का साथ में जोड़ करके प्रयोग किया जाए तो वहां पर ऑक्सीमोरॉन प्रयोग होता है। जैसे एक याद आ रहा है, हारी हुई जीत, कैसी जीत? हारी हुई जीत। कि जब सम्राट अशोक ने जब युद्ध किया और युद्ध करने के बाद युद्ध के अंत में जाकर के जब उन्होंने युद्ध भूमि को देखा कि युद्ध भूमि की स्थिति क्या है, उसकी दशा क्या है, तो उन्होंने वहाँ महसूस किया कि यार ये तो हारी हुई जीत है, मतलब इसमें तो मैं जीत के भी हार गया। जीत के क्यों हार गया? क्योंकि युद्ध के अकॉर्डिंग, युद्ध के नियमों के अकॉर्डिंग तो मैं जीत गया, लेकिन इतने सारे मनुष्यों के मरने के बाद अगर मुझे जीत हासिल हुई है तो ये तो हार से भी बुरी है। इससे बढ़िया तो एक भी इंसान नहीं मरता और मैं हार जाता तो ज़्यादा अच्छा था, लेकिन ये तो हारी हुई जीत है, ठीक है, या जीती हुई हार, इसको आप और कई जगह, कई जगह पर देख सकते हैं कि जीती हुई हार, कि एक व्यक्ति जो चीटिंग करके जीत गया और सब लोगों को पता है कि ये चीटिंग करके जीता है, तो उसमें से कोई भी उसे जीत का सम्मान ही नहीं दे रहा। वो किसी बात जाता अरे भाई मैं जीत गया, हाँ चल ठीक है चल निकल यहाँ से। कारण क्या है इसका? क्योंकि सब जानते हैं उसने बेईमानी की है, उसने चीटिंग करी है जीतने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर वो जीत करके भी हार गया और वहाँ पर वो कई लोग जो हैं वो हार के भी जीत जाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम यहाँ पे इसे देख सकते हैं। आगे इसमें हमारे पास क्या आने वाला है, नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे आइए गाइस इसकी समरी। तो समरी यानी कि कविता के सारांश को अब हम समझने वाले हैं कि इस कविता का, पूरी कविता का निचोड़ क्या है, सारांश क्या है। The poem is a tribute. तो ये एक ट्रिब्यूट को आप कह सकते हैं हिंदी में या अपनी बोलचाल की भाषा में हम इसे कह देते हैं भैया हिंदी में, ये एक तरह की श्रद्धांजलि है। क्या है ये? एक तरह की श्रद्धांजलि है to the poetess mother, poet की माँ के लिए। She is looking at an old photograph, वो एक पुरानी फोटोग्राफ की तरफ देख रही है ऑफ हर मदर, जो कि उसकी माँ की है, which has a frame of cardboard, जिसका फ्रेम कैसा बना हुआ है, आजकल तो लकड़ी का बनता है, प्लास्टिक पे भी छप जाता है, टी शर्ट पे छप जाती है फोटोज, कप वगैरह पे छप जाती है, लेकिन उस समय में इतनी सुविधाएं नहीं थी। तो एक गत्ता लेते थे, उसके ऊपर चिपका देते था ताकि लंबे समय तक सुरक्षित रह सके। The picture has three girls, उस पिक्चर में तीन लड़कियां थी, which the middle one was is the oldest and tallest, जिनमें से बीच में जो खड़ी थी, जो उसकी पोइटेस की माँ थी, वो सबसे बड़ी थी और सबसे लंबी थी। ओल्डेस्ट का मतलब बूढ़ी वाली मत पकड़ लेना, बारह साल की थी वो। इट इज हर मदर, ये उसकी माँ थी, when she was twelve year old और सो, वो लगभग जब बारह साल की थी। बिसाइड हर, और उनके पास में ऑन बोथ साइड्स, दोनों तरफ, आर हर टू कजन्स, उसकी दो कजन्स थी, बेटी एंड डॉली, जिनका नाम था Betty and Dolly, who are holding her hands, जिन्होंने उनके हाथ पकड़ रखे थे। यानी इसकी माँ जो है ये बीच में खड़ी थी और यहाँ पे बेटी थी, यहाँ पे डॉली थी, इन दोनों के हाथ इन्होंने पकड़ रखे थे। Who are holding her hands and younger than her, ये दोनों ही लड़कियां इनसे छोटी थी और इन दोनों ने ही इनका हाथ पकड़ रखा था।
They went for paddling, paddling करने के लिए वो गए थे, जहां पर पानी थोड़ा छिछला हो और उसके अंदर ये लोग चलना फिरना घूमने फिरने का काम कर रहे हो। ऑन अ बीच, एक बीच पर या समुद्र पर हॉलीडे मनाने के लिए, छुट्टियां मनाने के लिए गए थे। Her uncle took the photograph then, और उस समय में उनके अंकल ने वो उनकी तस्वीर खींची थी। The poet could not help, और पोएट इसमें कुछ नहीं कर सकती थी, but notice her mother's sweet face, उनको देख करके लगता था कि मेरी माँ का जो चेहरा है वो कितना प्यारा चेहरा है इस फोटो में दिख रहा है। The sea touched her terribly transit feet, और समुद्र जो है उनके बहुत ही भयानक रूप से बदल जाने वाले पैरों को छू रहा था। विच डिपिक्ट, जो कि ये दर्शाता है that she changed over the years, कि वो समय के साथ बदलती चली गई थी। And the sea remained the same, और समुद्र वैसा का वैसा ही रहा, अनचेंज्ड रहा। भैया ये चार बार डिस्कस कर चुके हैं इसी लेक्चर, I hope अब इसको समझाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। एटलीस्ट ये तीन चार लाइनें लास्ट वाली जो है ये नहीं समझानी पड़ेगी, क्योंकि इसको हम बार बार डिस्कस कर चुके हैं। आफ्टर ट्वेंटी थर्टी ईयर्स, और बीस तीस साल के बाद her mother would laugh at the photograph. बीस तीस साल के बाद जब उसकी माँ ने वापस वो फोटो देखी तो उसे देख करके वो हंसने लगी। She would make the poet look at the photograph, वो पोएट को यानी पोएटेस जो है हमारी उसको फोटोग्राफ दिखाती थी एंड टेल हर, और उसे बताती थी how their parents would dress them up for the beach holiday, कि कैसे उनके माता पिता उन्हें कपड़े पहनाते थे बीच हॉलीडेज के लिए। The beach holiday was her mother's favourite past memories, क्योंकि बीच हॉलीडेज जो है पोएटेस की जो माँ है उसकी सबसे पसंदीदा बीते हुए ज़माने की यादों में से एक थी। वाइल हर लाफ्टर, जबकि उसकी माँ का जो हंसना है was the poetess favourite memory, तो उसकी माँ की फेवरेट मेमोरी है बीच हॉलीडेज और पोएट की फेवरेट मेमोरीज है उसकी माँ को हंसते हुए याद करना या रिमेंबर करना। Both of them lost something which they cherished a lot and yet can not live that moment again. दोनों ही ने कुछ ऐसा खोया था, lost something which they cherished a lot, जिसकी वो बहुत प्रशंसा करते थे या जिसे वो बहुत चाहते थे, a lot and yet can not, और फिर भी लिव that moment again, वापस उस मोमेंट में जाके उसे जी नहीं सकते थे। देखो भाई, अगर मैंने आज के कोई दस साल पहले, पंद्रह साल पहले अगर मैंने कोई ट्रैक पे गया हूँ और वो मेरे लिए, मैं उस फोटोज़ को देखता हूँ मुझे बहुत खुशी होती है, अब मैं जाना चाहूँ मैं नहीं जा सकता। अगर वैसे ही जो पोएट है, पोएटेस जो है वो अपनी माँ को वापस हंसते हुए देखना चाहे नहीं देख सकती क्योंकि उनकी डेथ हो चुकी है। Those sweet moments were memories now, वो खुशी के जो वो प्यारे जो क्षण थे अब यादें बन चुके हैं। Now the poetess mother had been dead for the past twelve years, अब पोएट की माँ जो है उनकी पिछले बारह साल पहले मृत्यु हो गई है। Which is the same number of her age, जो कि उस एज को दर्शाता है when the photograph was taken back then, जब पुराने समय में वो फोटो ली गई थी। She can not express the grief, वह उस दुख को वह उस, वैसे ग्रीफ का मतलब होता है गहरा दुख, वह उस दुख को नहीं दर्शा सकती, एक्सप्रेस नहीं कर पा रही, उसकी व्याख्या नहीं कर पा रही, बता नहीं पा रही कि कितना दुखी है। That she has from her mother's absence, जो कि उसकी माँ की अनुपस्थिति है उसके जीवन में वर्तमान में, उसकी वजह से वो कितना गहरा दुख या दर्द को महसूस करती है। ठीक है गाइस, तो ये हमारा समरी वाला पोर्शन था। तो आज हमने चार चीज़ें डिस्कस की, क्योंकि पोएट्री थोड़ी छोटी थी तो उससे रिलेटेड डेटा जो है वो सब जगह थोड़ा कम हो गया, तो इसलिए आज इस लेक्चर को इस तरीके से डिज़ाइन किया गया कि एक तरह से आपका वन शॉट ही हो गया ये तो <laughs> लेकिन वन शॉट है नहीं, वन शॉट हम अलग से आएगा आपका, तो उस समय उसकी बात करेंगे। So thank you very much and I hope आप लोगों ने इस पोइट्री को एंजॉय किया होगा। अगर आप लोगों ने कभी भी अपने किसी प्रियजन के विषय में ऐसा महसूस किया है, सोचा है, विचार किया है, तो आप हमारे साथ Share कर सकते हैं, क्योंकि the portrait of a lady जो है उसके जस्ट बाद में पोइट्री दी गई है, तो कहा जाता है कि बड़े पेड़ की छाया जो है वो छोटे पेड़ पर ज़रूर पड़ती है। तो बड़ा पेड़ जो था, वो चैप्टर जो था, उसकी छाया इस पोइट्री पे आपको बहुत ज़्यादा दिखाई देगी कि कैसे उस चैप्टर के बारे में, उस चैप्टर को पढ़ के जो भाव हमारे मन में आते हैं वो सेम भाव इस पोइट्री को पढ़कर भी हमारे मन में आते हैं। ठीक है, तो आप लोग इस पोइट्री के बारे में क्या समझते हैं, आपको कौन सा पोर्शन सबसे अच्छा लगा, आप प्लीज़ मेरे साथ Share कीजिए। Thank you very much, I will see you soon, till that take care of yourself, bye bye.